दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे शनि ग्रह के संबंध में उपाय। जन्म कुंडली में शनि ग्रह जब बुरा हो या आपके चलित चक्र में शनि की स्थिति अच्छी ना हो, ठीक है, और गोचर में शनि की स्थिति अच्छी ना हो, तो आपकी जिंदगी में जिस घर में शनि बैठे हैं कुंडली के अंतर्गत, उस घर की परेशानियां देते हैं, क्योंकि इनकी स्पीड स्लो है, हर कार्य को मंद कर देते हैं, हर कार्य की गति को घटा देते हैं, इसलिए शनि की गति बहुत धीमी है। अब उस कार्य को संपादित करने में शनि ग्रह के उपचार करके कैसे ठीक किया जा सकता है। दरअसल शनि की ढैया, शनि की साढ़े साती, शनि की महादशा, अंतरदशा इत्यादि में जातकों को प्रायः समस्याएं आती रहती हैं। जब शनि ग्रह आपको परेशान कर रहे हो तो क्या नहीं करना, झूठ नहीं बोलना। शनिवार को प्रयास करें लहसुन प्याज बिल्कुल न खाएं, मांसाहार मद्यपान बिल्कुल न करें। किसी का गलत ढंग से कमाया हुआ पैसा अपने पास कतई न रखें, ठीक है। फटे हुए जूते बिल्कुल न पहने। प्रयास करें शनिवार के दिन किसी गरीब व्यक्ति को जूते, चप्पल, छत्र, छतरी इत्यादि का दान करें, कंबल का दान करें। अधिक शनि ग्रह खराब होने पर रोजाना अपने द्वारा अपने हाथों से ही ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनय नमः मंत्र का जप करें। और एक बात, जब शनि खराब हो या ना खराब हो तब भी आदमी को दान अवश्य करते रहना चाहिए। शनिवार के दिन विशेष तौर से छाया पात्र की कटोरी ले लें। छाया पात्र की कटोरी बहुत आराम से बर्तनों की दुकान से मिल जाती है। छाया पात्र की कटोरी लेकर के उसमें सरसों का तेल डालें और छाया यानी मुंह, अपना मुख उसमें दर्शन कर लें। मुख देखने के बाद छाया दान की संज्ञा मिल जाती है।
अब थोड़े से तिल चुटकी भर ले लीजिए, अपने ऊपर से सात बार उतार लीजिए। उतार के तिल में, तेल में तिल डाल दीजिए और कुछ द्रव्य दक्षिणा जो कि सिक्के हो, चलते हो, शर्त इतनी है। आजकल एक का सिक्का कहीं कहीं नहीं चलता है तो कम से कम पाँच या दस रुपये का सिक्का डाल सकते हैं। और वो आप किसी मांगने वाले को जो आजकल आते हैं शनिवार के दिन विशेष तौर से उनको दे दें। फिर शनिवार के दिन ही सरसों के तेल में बने हुए उड़द की दाल की पीठी के बड़े सात की मात्रा में बना ले। सात बड़े बना करके थोड़ा सा उसमें दही छिड़क दे और किसी ऐसे सुनसान स्थान पर जहाँ पीपल हो, अपने ऊपर से सात बार उतार के वहाँ रख आए। बड़ा प्रभावशाली उपाय है। अगर पीपल नहीं है तो आप दही अधिक मात्रा में डाल दें, कुत्तों को खिला दें। ठीक है, ये उपाय हो गया शनि का ही। और यदि और ज़्यादा आपको लाभ लेना है तो शनि मंत्रों का जप, जितनी भी संख्या है तेईस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार जप करवा के इसका हवन करवा दे। शनि ग्रह की शांति हो जाने पर आप जब हवन हो जाए तो वहाँ से जो नारियल मिलता है उस नारियल को अपने ऊपर से उतार करके सात बार सरसों के तेल का तिलक लगा दे नारियल में, जटा नारियल होना चाहिए, और वो बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दे। इससे भी आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। हमारे पास ऐसे कई लोगों के उपाय मैंने करवाए और उनको बड़ा अच्छा परिणाम मिला। तो इस तरह से शनि का उपाय करके लाभ लिया जा सकता है। अब सर्दी के मौसम में गरीबों को कंबल, काले रंग का कंबल, नीले रंग का कंबल आप दान करके भी अपने शनि ग्रह को शांत कर सकते हैं। सरल उपायों में से <clears throat> पीपल के वृक्ष के नीचे शनिवार को संध्या काल में या बिल्कुल प्रातः काल में सरसों के तेल का दीपक, चौमुखी दीपक जला लें और वहाँ पर जला के रख दें और उसमें थोड़े से तिल डाल दें। ये उपाय भी आपको शनि ग्रह से शांति का बड़ा अच्छा लाभ देगा।
स्नान वाले जल में, स्नान वाले जल में सात से ग्यारह ड्रॉप्स सरसों के तेल की डाल लें और फिर थोड़े से तिल डाल लें। उसमें उसी जल से आप स्नान करें, आपको बड़ी सार्थकता, सकारात्मकता मिलनी शुरू हो जाएगी, आपकी गति सीमा बढ़ जाएगी। लूले, लंगड़े, अपाहिज व्यक्तियों को शनिवार के दिन कुछ भी खाने को दें। शनि ग्रह आपको अगर पीड़ित कर रहे हैं तो पीड़ित नहीं करेंगे। इस तरह से शनि के ग्रहों के बारे में आपको और भी कुछ जानना है तो हमें जरूर कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो शनि ग्रह के इन उपायों के साथ मैं पुनः अगले और वीडियोस में शनि के ग्रहों के बारे में, शनि के ग्रह और ग्रहों के उपायों के बारे में चर्चा करें, करूंगा। फिलहाल शनि ग्रह के इस उपाय के साथ ही लेते हैं विदा। आप सभी सुखाल, खुशहाल रहें, प्रसन्न रहें, इसी कामना के साथ लेते हैं विदा। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।